हेलो दोस्तों, अगर आपके पास भी OnePlus का मोबाइल फ़ोन है और आप अपने OnePlus के मोबाइल फ़ोन में ऐप्स को update करना चाहते हैं तो भाई कैसे आप ऐप्स को update कर सकते हैं, यही आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। चलिए भाई, आपको करना क्या है, अपने फ़ोन को आपको अनलॉक कर लेना है। उसके बाद देखो हम सारी ऐप्स को कहाँ से डाउनलोड करते हैं, प्ले स्टोर से, आपको पता ही होगा। तो भाई आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन करना होगा, ठीक है। प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं, सारी ऐप यहीं से डाउनलोड होती हैं जो भी आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में करते हो। ओपन हो गया। अब देखो ऐप्स update करने के लिए आपको थोड़ा अंदर जाना होगा। देखो यहाँ कोने में आपको जो आपका प्रोफाइल दिखेगा ना, जैसे यहाँ पे ये एक फ़ोटो लगा हुआ है, आपके में ए बी सी डी कुछ इस तरह से लिखा होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। थोड़ा मैं हाइड कर लेता हूँ, मेरी ईमेल आईडी है। अब यहाँ पे देखो आपको मैनेज ऐप एंड डिवाइस दिख जाएगा, सबसे ऊपर ही दिखेगा आपको गूगल अकाउंट के नीचे, ये गूगल अकाउंट होगा उसके नीचे दिखेगा आपको। इसके ऊपर क्लिक करना है, इसके ऊपर नहीं करना है भाई, हमको करना है ये देखो मैनेज ऐप एंड डिवाइस। मैंने नोटिफिकेशन वाले पे क्लिक कर दिया था, मैनेज ऐप एंड डिवाइस वाले इस वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करते डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगी। ये देखिए यहाँ पे जितने अपडेट होंगे, जैसे मेरे में थर्टी फाइव अपडेट है तो ये दिख जाएगा। आप चाहे तो भाई यहीं से अपडेट ऑल कर सकते हो, एक साथ सारे अपडेट हो जाएंगे। या फिर भाई आप इनकी डिटेल्स एक बार देख सकते हैं, सी डिटेल्स पे क्लिक कर देना, यहाँ पर सारी ऐप्स आपको दिख जाएंगी किस किस ऐप में अपडेट आया हुआ है। अब चाहे तो भाई आप यहाँ से अपडेट ऑल कर सकते हैं, सारी देखो एक साथ अपडेट होना शुरू हो जाएंगी। पर देखो करना क्या है, इसके अंदर देखो नेट भी यूज़ होता है, क्योंकि देखो सब में यहाँ नेट लिखा है, उन्नीस एम बी, इतने एम बी के में अपडेट है, क्योंकि जो नए फीचर ऐड होते हैं भाई अपडेट के बाद ही ऐड होते हैं। तो करना क्या है भाई, आपको अपडेट ऑल नहीं करना है, आपको अपना नेट बचाना है। वाईफाई से कनेक्टेड है तो भाई अपडेट ऑल कर देना, वरना आप करना क्या है, जो ऐप आप ज़्यादा यूज़ करते हो, मतलब जो कुछ ऐप ऐसी होती है उनको आप यूज़ नहीं करते तो ज़्यादा यूज़ करते हो उनके सामने क्लिक कर देना, एक एक करके अपडेट होना शुरू हो जाएगी। तो आप अपनी जिन ऐप को ज़्यादा यूज़ कर रहे हो उनको अपडेट कर लें, आपका नेट भी बचा रहेगा और ऐप भी अपडेट हो जाएगी। कोई नया फीचर ऐड हुआ होगा तो आपको मिल जाएगा। तो वीडियो करते हैं खत्म, ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video. और भाई वीडियो चलेगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।